नमस्कार साथियों, मैं Pradeep Jain RISE ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आपका welcome करता हूं। और आज हम पढ़ेंगे noun के क्वेश्चंस। noun से किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं उन पर हम डिस्कस करेंगे। ये जो वीडियो है मेरा, इसमें सभी एग्जाम्स के लिए क्वेश्चंस आएंगे, चाहे तो वो SSC हो, चाहे आप मान लीजिए VYAPAM का कोई भी एग्जाम हो, सभी में हेल्पफुल रहेगा ये noun. ठीक, बेसिकली noun में जो सबसे महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट होता है वो सिंगुलर और प्लूरल का रहता है, तो उसी पर आधारित कुछ क्वेश्चंस हैं वो हम डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहला question, there have been ten women doctors in our colony. There have been ten women doctors in our colony. इसमें क्या गलती है? You have to find out. ये इस टॉपिक का नाम है Errors Of Noun. ये फिल इन the blank में भी पूछे जाते हैं क्वेश्चंस और स्पोर्टिंग या कॉमन एरर्स के रूप में भी पूछे जाते हैं। यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो स्पोर्टिंग एरर्स के रूप में हैं, जिसे हम Errors Of Noun के रूप में डिस्कस कर रहे हैं। There have been ten women doctor. मान लीजिए यहां से यहां तक कोई गलती है, कोई एरर यहां से यहां तक कोई गलती है, तो हम मानेंगे ए में गलती है। बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता होगा कि कॉमन या स्पोर्टिंग एरर्स किसे कहते हैं। अगर इस पार्ट में कोई भी गलती है तो हम ए में एरर मानेंगे, और यहाँ से यहाँ तक कोई गलती है तो बी में मानेंगे, है ना। और अगर इस पार्ट में कोई गलती है और वो यहाँ तक एंड होता है तो इसे हम सी कहेंगे, और कोई गलती नहीं है कहीं पर भी तो इसे कहेंगे नो एरर डी। ठीक है, तो इसमें जो गलती है वो बी पार्ट में गलती है, बी में एरर है। किस तरह का एरर है देखिए, जैसे मान लीजिए मैंने कहा two head masters, head masters, two head masters, तो जो टू है वो adjective है, हेड भी adjective है, तो noun कौन सा है? मास्टर। इंग्लिश में यदि दो शब्द साथ साथ में आते हैं तो पहले वाला शब्द जो होता है वो adjective होता है और बाद वाला noun होता है। ठीक है, लेकिन ये एक्सेप्शन है जनरली कि हमने हेड में तो नहीं लगाया बट मास्टर में लगाया। अब अब देखिए, ये तो सही है बिल्कुल कि हेड मास्टर है ना। अब क्वेश्चन ये आता है कि जब कभी मैन और वुमन, मैन और वुमन के बाद के बाद प्रोफेशन आता है, क्या आता है? प्रोफेशन बताता है ये, मैन और वुमन के बाद प्रोफेशन बताने वाले शब्द आते हैं, तो हम दोनों पदों को प्लूरल बनाते हैं, दोनों टर्म्स को ही प्लूरल बनाते हैं। ये कहलाता है कंपाउंड noun. जनरली ग्रामर में हम इसे कंपाउंड noun कहते हैं। जैसे आपको बताता वो कॉन्सेप्ट है कंपाउंड noun का। तो मैन और वुमन के बाद प्रोफेशन का बोध हो, जैसे मैन ड्राइवर, तो अगर मैं बोलूं टू मैन ड्राइवर, तो यहां पर जो ड्राइवर में तो एस लगेगा ही, साथ में ये भी प्लूरल होगा, इसका होगा two man drivers, two man drivers होगा। तो दोनों पदों को प्लूरल बनाया जाता है जब उनसे प्रोफेशन का बोध हो। जैसे कंडक्टर है, women conductor, man driver, women driver, तो हम दोनों पदों को ही प्लूरल बनाते हैं। इसके अलावा अगर हमने बोला चीफ मिनिस्टर, तो चीफ जो है वो adjective और मिनिस्टर जो है वो noun है। अगर मैंने बोला पांच मुख्यमंत्री, तो फाइव चीफ मिनिस्टर्स होगा, टू चीफ मिनिस्टर्स होगा, टू प्राइम मिनिस्टर्स होगा। क्लियर हो गया सभी को? मतलब दो कंपाउंड noun आते हैं तो हम एस बाद वाले में लगाते हैं, लेकिन यदि उनके पहले मैन और वुमन आता है और उन मैन और वुमन से प्रोफेशन का बोध होता है तो हम दोनों ही पदों को प्लूरल बनाते हैं। और यदि उनसे प्रोफेशन का बोध नहीं होता, जैसे मैन ईटर, मैन लवर, तो हम लास्ट वाले पद को ही प्लूरल बनाते हैं। ठीक है, तो इसमें जो गलती है वो वुमन का जो स्पेलिंग है वो एम ई एन होगा। सही करेंगे हम इसको, उसका करेक्शन होगा there have been ten women, E लगा दीजिए, सही हो जाएगा। यानी हमें पता है कि मैन का प्लूरल, मैन का जो प्लूरल होता है एम ए एन, उसका एम ई एन होता है, और वुमन का प्लूरल होता है ये होगा सही। तो दोनों ही पदों को हम प्लूरल बनाएंगे। ठीक है, तो एरर किस पार्ट में आएगी? बी वाले में। देखिए ए में तो कोई गलती है नहीं, <clears throat> बी में गलती है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। I saw two man eaters in the forest last year. I saw two, तो इसमें ए वाले में कोई गलती है नहीं, ए वाले में कोई भी एरर नहीं है। Two women eaters in the forest last year, A में कोई गलती नहीं है तो बी में गलती हो सकती है, सी में हो सकती है या नहीं है। इसमें कोई गलती नहीं है, इसमें नो एरर आएगा। क्यों? क्योंकि जो टू मैन ईटर्स हमने एस लगा दिया लास्ट वाले पद में, क्योंकि ये कोई प्रोफेशन नहीं है। ये तभी होगा जब हम प्रोफेशनल्स की बात करें, टू फीमेल डॉक्टर या टू मैन डॉक्टर या टू वुमेन डॉक्टर, तो डॉक्टर नहीं डॉक्टर्स होगा और मैन का भी प्लूरल होगा। इसमें आएगा आंसर नो करेक्शन ई, बराबर डी वाला, इसमें कोई गलती नहीं है, दोनों सही है, टू मैन ईटर्स। लेकिन यहां पर होता टू वीमेन डॉक्टर, तो अपन को ऐसा लिखना पड़ता डॉक्टर, दोनों ही पदों को प्लूरल बनाना पड़ेगा। जैसे टू क्लास टीचर्स, दोनों ही पदों को प्लूरल बनाना पड़ेगा, टू क्लास टीचर्स, तो इसमें नहीं बनाना पड़ेगा। देखिए two class teacher, two classes teacher नहीं करना पड़ेगा, है ना। लेकिन अगर मुझे लिखना है दो क्लासेस, टू क्लासेस लिखना पड़ेगा, टू क्लासेस। और भी अपन क्वेश्चन डिस्कस कर सकते हैं इस तरह के। देखिए टू क्लासेस हो गया, सॉरी और दो तीन क्वेश्चन और डिस्कस करते हैं। जैसे मान लीजिए ये तो आंसर तो इसका आ गया, नो एरर होगा इसका आंसर। <clears throat> देखिए अगर आपने बोला टू हंड्रेड बुक्स, तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि जो बुक्स है वह noun है, इसके पहले वाले जो दोनों adjective है, तो इसमें हम एस का प्रयोग नहीं करेंगे हंड्रेड में, है ना। टू टेन रुपी नोट्स, देखिए बाद वाले पद को ही प्लूरल बनाना है, दोनों को नहीं। दो टेन रुपी नोट्स, लेकिन अगर आपने बोला ten rupee notes, ten rupees, दस रुपये बोलोगे तो टेन रुपीज होगा, दस रुपये को क्या बोलोगे टेन रुपीज, क्योंकि संख्या बता रहा है टेन रुपीज, लेकिन two ten rupee notes, notes की संख्या है टू, बाकी का सभी क्या कहलाएंगे adjective, ये भी adjective होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> They have faced many crisis in their life during this time. वो अपने जीवन काल में कई फेसेस को फेस कर चुके हैं, क्राइसिस को। देखिए कॉन्सेप्ट है <clears throat> singular से प्लूरल बनाने का। जिन शब्दों के अंत में एस आई एस आता है या I S आता है उनको हम ई एस लगाकर प्लूरल बना लेते हैं। जैसे क्राइसिस है, जिसका प्लूरल क्या बनेगा क्राइसिस, ई एस लगाकर हम इसको प्लूरल बना सकते हैं। और भी ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं, सिनॉप्सिस है, डायग्नोसिस है, है ना, एनालिसिस है, सिंथेसिस है, ओइसिस है, है ना, ओइसिस, ओइसिस क्या बनेगा, प्लूरल बनेगा ओइसिस, ई एस लगाकर हम प्लूरल बना लेंगे। तो यहाँ पर चूंकि मैनी दिया हुआ है और मैनी के साथ चाहिए पीसीएन, तो they have faced many crisis, इस पार्ट में गलती है, सही होगा क्राइसिस ई एस। जैसे बेसिस होता है ना, <clears throat> basis, तो इसका प्लूरल क्या होगा basis. Synopsis, hypothesis, thesis, diagnosis, बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं जिनके अंत में एस आई एस आता है तो हम उनमें ई एस लगाकर उनका प्लूरल <coughs> बना लेते हैं। ठीक है, इन their life. तो एरर किस पार्ट में आएगा, देखो ए में तो सही है, कोई गलती नहीं है, तो बी पार्ट में एरर है, सी सही है, in their life during this time, तो ठीक क्लियर मिल गया आपको आंसर बी आएगा। थर्ड का आंसर आएगा बी। नेक्स्ट वन देखिए, the government has made few criterion to select, यहां पर आएगा अ फ्यू, क्योंकि फ्यू तो नेगेटिव सेंस को रिप्रेजेंट करता है, तो हम सही कर लेंगे इसको a few. The government has made a few criterion to select the right candidate या कैंडिडेट्स। अब क्या गलती है इसमें, the government has made present perfect tense है ये तो, few criterion to select the candidate. आपको पता होना चाहिए जिन शब्दों के अंत में ओ एन आता है उनमें हम ए लगाकर प्लूरल बनाते हैं। जैसे क्राइटेरियन, इसका प्लूरल होगा क्राइटेरिया। फिनोमिनन, फिनोमी, फिनोमिनन, फिनोमिनन, तो फिनोमिना होगा इसका, इसका प्लूरल होगा फिनोमिना, फिनोमिना, फिनोमिना। ठीक है, तो इसका होगा सही <clears throat> क्राइटेरिया। क्या लिखेंगे? क्राइटेरिया। जिन शब्दों के अंत में ओ एन आता है उसका प्लूरल हम ए लगाकर बनाते हैं। इसके अलावा जैसे बैक्टीरियम है उसका भी बैक्टीरिया, डेटम है, डेटम का प्लूरल क्या होगा? डेटम <clears throat> क्या होगा? डेटा। एजेंडम का एजेंडा, मीडियम का मीडिया, मैक्सिमम का मैक्सिमा। ये बहुत अच्छी ट्रिक है और बड़ी हेल्प मिलेगी आपको इससे कि जिन शब्दों के अंत में या तो ओ एन आए या यू एम आए, उनका हम प्लूरल कैसे बनाएंगे? ए लगाकर। इतना याद रख सकते हैं। जैसे पेंडुलम, एजेंडम, डिक्टम, तो डिक्टम का डिक्टा, पेंडुलम का पेंडुला, है ना, और डेटम का डेटा, मैक्सिमम का मैक्सिमा, मिनिमम का मिनिमा। तो यू एम को या ओ एन को हम किस में कन्वर्ट कर देंगे? ए में, तो ये बन जाएगा प्लूरल। तो यहाँ पर जो गलती है वो क्राइटेरिया बी में एरर है, ए में तो करेक्शन है, बी में गलती है। अ फ्यू क्राइटेरिया, क्राइटेरिया होगा, क्राइटेरियन नहीं होगा। फोर्थ क्वेश्चन, फिफ्थ वाला देखिए, <clears throat> there was no place on the bench for you. यहां पर जो एरर है वो प्लेस के रिगार्ड में है, क्योंकि प्लेस के दो दो मीनिंग होते हैं। प्लेस का मतलब कोई चीज़ को रखना भी होता है और प्लेस का मतलब कोई एड्रेस भी होता है। यहाँ पर अनऑक्यूपाइड प्लेस के सेंस में यूज किया गया है, तो यहाँ नो प्लेस की जगह होगा नो रूम। ऐसे क्वेश्चन को कहा जाता है सुपरफ्लुअस। सुपरफ्लुअस का मतलब होता है आ, सही शब्द का यूज नहीं करना या फिर ज़्यादा शब्दों को यूज कर देते हैं। जैसे हम लोग कई बार बोलते हैं फास्टली, फास्टली, कजिन ब्रदर, है ना, इंग्लिश टीचर, तो ये गलत होते हैं इनके यूजेस। तो इसमें करेंगे नो प्लेस की जगह नो रूम का यूज करेंगे तो सही हो जाएगा। There was no room on the bench या there is no room for you in this car. इस कार में, इस क्लास में, है ना, इस बस में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। क्योंकि स्पेस का मतलब होता है, <clears throat> अगर आपने यूज किया तो स्पेस के दो मीनिंग होते हैं, एक तो अंतरिक्ष होता है और स्पेस का मतलब होता है कहीं पर भी जगह। जैसे टेबल के नीचे स्पेस तो होता है लेकिन वो यूज थोड़ी ना कर सकते हैं स्पेस, तो स्पेस का भी यूज नहीं करेंगे। कुछ बच्चे बोलते हैं स्पेस लगा सकते हैं, नहीं, स्पेस का मतलब होता है जैसे छत है उसके नीचे का जो पार्ट है वो भी तो स्पेस है, बट वो यूज थोड़ी ना होता है। तो ऐसा स्थान जो यूज यूजेबल हो, जिसको हम यूज कर सकते हैं, उसे हम रूम कहते हैं। जिसका सही आंसर होगा there was no room on the bench for you. ठीक है, तो एरर किस पार्ट में आएगी? बी वाले में एरर है। प्लेस की जगह हम क्या लिखेंगे? रूम। ठीक है, और स्पेस के दो मीनिंग होते हैं, एक खाली जगह होती है लेकिन वो वो यूजेबल नहीं होती है, है ना, और एक अंतरिक्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, please put your sign here no error. Please put your sign here. देखिए साइन जो है वो अपने आप में एक verb होता है, इसका noun होगा सिग्नेचर। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स होते हैं जैसे हम लोग यूज करते हैं advice, A D V I C E, Sorry, A D V I C E, advice. तो ये जो है एडवाइस वो noun है, इसका verb बनेगा A D V I S E. एक और वर्ड है अफेक्ट, इफेक्ट। इफेक्ट होता है E double F E T, E C T, effect, ये noun होता है, इसका verb बनेगा अफेक्ट। ऐसे ही <clears throat> और भी बहुत सारे वर्ड्स हैं, जैसे प्रैक्टिस, ये noun है, इसका जो verb होगा वो होगा प्रैक्टिस, ऐसे प्रैक्टिस। <coughs> इफेक्ट है तो noun. ऐसे ही साइन होता है सिग्नेचर, सिग्नेचर, इसका verb होगा, ये noun है सिग्नेचर और इसका verb बनेगा sign, S I G N, sign. तो ठीक है, आप ध्यान रखना कि जिन शब्दों के अंत में सीई आता है वो ऑलमोस्ट noun होते हैं और जो एस ई आता है वो verb होते हैं। तो ये हमें गलती नहीं करना है। प्रैक्टिस का मतलब होता है सिर्फ अभ्यास और प्रैक्टिस का मतलब अभ्यास करना। ऐसे ही एडवाइस है, इफेक्ट है, सिग्नेचर है, ये noun होते हैं और ये verb है। ठीक है, तो प्रैक्टिस, एडवाइस, अफेक्ट और साइन। तो ये साइन है और हमें रिक्वायरमेंट यहाँ पर सिग्नेचर की है, क्योंकि पुट your signature, जो यू होता है ना पॉजिटिव adjective, जैसे you your है, <clears throat> तो इसके बाद चाहिए हमको noun. जैसे मैंने बोला तुम्हारा भाई, your brother, मेरा भाई my brother, my sister, my book, my signature, not my sign, है ना। तो यहां पर क्या आएगा, पुट your signature. तो इसको सही कर सकते हैं। तो एरर किस पार्ट में मानेंगे, सी वाले में। Please put your signature here. Clear हो गया। देखिए ये सिग्नेचर noun है, इफेक्ट जो है वो प्रभाव होता है, एडवाइस सलाह होती है और प्रैक्टिस अभ्यास होता है। जब हम इनमें एस ई कर देंगे और उनको चेंज कर देंगे तो ये एक्शन verb बन जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट वन देखिए, the teacher needed a chalk. देखिए कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो अनकाउंटेबल होते हैं, मतलब उनके पहले हम ना तो कभी ए या एन का यूज कर सकते हैं और ना जिनमें एस, ई एस या आई ई एस लगाकर उनका प्लूरल बना सकते हैं। जैसे चौक है, ब्रेड है, बहुत यूज यूजफुल वर्ड्स है ये, फर्नीचर है, फर्नीचर है, सीनरी है, सबसे ज्यादा आने वाला वर्ड सीनरी है, सीनरी है, लगेज है, लगेज है, ये कुछ वर्ड्स हैं। इनके पहले कभी भी ए और एन का यूज नहीं होता है और इनका plural S E S I S लगाने से नहीं बनता। अगर आप चाहते हैं कि हम इनको काउंटेबल बनाएं तो इनके पहले आपको लिखना पड़ेगा a piece of, P I E C E, a piece of, ये काउंटेबल हो गया और आप इसको प्लूरल बनाना चाहते हैं तो all the pieces of, pieces of का यूज करेंगे तो सही हो जाएगा। मींस इसको सही करने के लिए द टीचर नीडेड चौक लिख सकते हैं या फिर अ पीस ऑफ चौक। तो एरर किसमें, सी वाले में। सही क्या होगा, a piece ऑफ चॉक लिख दीजिए, अ पीस ऑफ चॉक, ये करेक्शन होगा इसका, अ पीस ऑफ चॉक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Arun is one of my fast friend. <clears throat> देखिए आपको हमेशा याद रखना है कि वन ऑफ में जो ऑफ है वो प्रपोजिशन है और प्रपोजिशन के पहले वाला शब्द जो होता है वो सब्जेक्ट होता है और बाद वाला ऑब्जेक्ट होता है। ये तो बेसिक कॉन्सेप्ट है अपना। देखिए वन ऑफ के बाद हमेशा पीसीएन का प्रयोग करते हैं। मैंने ये article पढ़ाए थे, Determiners पढ़ाए आपको, तब भी हमेशा एससीएन, यूसीएन और पीसीएन को टारगेट किया। आज वापस से मैं बताऊंगा, पीसीएन का फुल फॉर्म होता है प्लूरल काउंटेबल noun, एससीएन का सिंगुलर काउंटेबल noun और यूसीएन का मतलब होता है अनकाउंटेबल noun. तो आपको याद रखना है, कभी भी आप वन ऑफ बोलो तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, पीसीएन। और अगर verb आती है तो हम सिंगुलर verb का यूज करेंगे, क्योंकि इसमें सब्जेक्ट ऑफ के पहले वाला होता है और चूंकि ये वन है तो वन एक सिंगुलर होता है, तो verb कैसी आएगी, सिंगुलर verb का यूज करेंगे और noun कैसा आएगा, प्लूरल काउंटेबल noun. क्योंकि यहां पर तो ऐसा ऑब्जेक्ट के रूप में दिया गया है, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, तो Arun is one of my fast friends होगा। क्या होगा, फास्ट फ्रेंड्स होगा। तो एरर जो है वो इसमें है, तो इसमें एरर किस पार्ट में है, सी वाले में। देखो ए तो सही है, बी भी सही है, one of my fast friends, इस पार्ट में गलती है सी वाले में। ठीक है, एरर किस में आएगा, सी। मुझे लग रहा है ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, है ना। एक और एग्जाम्पल भी आएगा कि Taj Mahal is one of the best buildings या most famous buildings, English is one of the most easiest languages होगा, लैंग्वेज नहीं होगा। ठीक है, तो पीसीएन का मतलब प्लूरल काउंटेबल noun होता है, सिंगुलर verb होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन देखते हैं। <clears throat> The chair leg is broken. देखिए एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हम लिविंग के साथ करते हैं, सामान्यतः एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग लिविंग noun के साथ करते हैं और नॉन लिविंग के लिए हम यूज करते हैं ऑफ का। इसका मीनिंग होता है का, <coughs> की और के, का की के, और इसका मतलब भी वही सेम होता है। लेकिन कुछ कंडीशंस होती हैं जिसमें हम एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग, एक्सेप्शंस होते हैं उनमें एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग नॉन लिविंग के साथ भी कर सकते हैं। जैसे आ, हमें बताना है पर्सोनिफिकेशन, मानवीकरण करना है तो एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे इंदौर्स पॉपुलेशन, एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हम नॉन लिविंग के साथ कर सकते हैं। टाइम बताना हो, टुडेज लीव तो कर सकते हैं। इडियम्स के साथ कर सकते हैं, जैसे बोलते हैं ना एट वंस विट्स एंड, या he lives at a stone's throw, at a stone's throw, कुछ मेजरमेंट में भी कर सकते हैं। तो ये चार पांच कंडीशंस होती हैं जिसमें हम एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग नॉन लिविंग के साथ कर सकते हैं, नहीं तो एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हम लिविंग के साथ करते हैं। लिविंग noun में क्या होता है, मानव को छोड़कर बाकी के सभी निर्जीव होते हैं, सिर्फ ह्यूमन बीइंग सजीव होता है। तो आपको ये ध्यान रखना है। तो इसका सही होगा <clears throat> the लेग ऑफ चेयर। और आपको सबको पता, अच्छे से पता है कि अपस्टॉप एस, जैसे मैंने कहा मोहन्स फ्रेंड, मोहन्स फ्रेंड, अगर फ्रेंड है तो सब्जेक्ट अपस्टॉप एस के बाद वाला होगा। अगर यहाँ फ्रेंड्स होता तो यहाँ पर जो है वो सब्जेक्ट किसको मानते, फ्रेंड्स को, लेकिन ऑफ वाले में सब्जेक्ट कौन है, लेग। तो एरर जो है वो ए पार्ट में है। करेक्शन क्या होगा, द लेग ऑफ चेयर या द लेग ऑफ टेबल होगा, बाकी का सही है। और ब्रोकन इज अ adjective, यहाँ पर जो ब्रोकन शब्द है वो क्या है, adjective. इसका मतलब है पास्ट पार्टिसिपल, टूटी हुई है। पास्ट पार्टिसिपल का मतलब विशेषता बताता है ये, जो पास्ट में कोई हुआ हो कोई काम, उसको हम बताते हैं ब्रोकन या टॉर्न या फॉलन। ठीक है, तो एरर किस पार्ट में है, ए वाले में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, stealing is a bad custom. देखिए कुछ वर्ड्स होते हैं, जैसे कस्टम भी होता है, कस्टम्स भी होता है। <clears throat> एक कस्टम होता है और एक होता है कस्टम, कस्टम्स। तो कस्टम्स का मतलब होता है एक्साइज ड्यूटी, सीमा शुल्क, और कस्टम का मतलब होता है एक समाज का, समाज या किसी राष्ट्र का रिवाज। व्यक्तिगत होती है तो वो हैबिट होती है। मान लीजिए किसी की आदत है, कोई देर से आता है, देर से उठता है, तो उसकी वो हैबिट होती है। तो यहाँ का जो करेक्शन है वो करेंगे stealing is a bad habit. क्या करेंगे, हैबिट, नॉट कस्टम। ठीक है, तो ये एरर किस पार्ट में है, ये बी में भी नहीं है, सी में एरर है, सी का। लेकिन एक क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया है, मैं आपको थोड़ा सा डिस्कस कराता हूँ। क्वार्टर करके एक क्वेश्चन है, क्वार्टर। देखिए क्वार्टर का मतलब होता है किसी चीज का एक चौथाई भाग। <coughs> लेकिन आपने कहा कि वो गवर्नमेंट क्वार्टर में रहता है, तो वो क्वार्टर में नहीं रहता, वो क्वार्टर्स में रहता है। कहां रहता है, क्वार्टर्स। यानी क्वार्टर में अगर आप एस लगा दोगे तो उसका मतलब हो जाएगा स्मॉल हाउस या हाउसेस, स्मॉल हाउस, कोई छोटा घर। मैंने कहा जैसे उसको पीएचक्यू में जाना है तो पीएचक्यू का फुल फॉर्म होगा police head quarters, not quarter, क्योंकि क्वार्टर का मतलब होता है किसी चीज का एक चौथाई भाग। तो कभी भी हम बोले कि उसको गवर्नमेंट ने क्वार्टर अलाउ किया है, क्वार्टर अलाउ नहीं किया, क्वार्टर्स अलाउ किया है उसको रहने के लिए, क्वार्टर्स होगा, क्वार्टर नहीं होगा। इस तरह से कस्टम का मतलब होता है समाज या जाति की रिवाज, समाज का रिवाज, रिवाज होता है इसका मतलब समाज का रिवाज, रिवाज होता है मतलब कोई <clears throat> रिचुअल, कोई सिस्टम को हम कस्टम कहते हैं, समाज का रिवाज। लेकिन कस्टम्स बोल देते हैं तो इसका मतलब होता है एक्साइज ड्यूटी। SSC से जो सिलेक्शन होता है कस्टम्स एंड एक्साइज, तो कस्टम्स का मतलब होता है सीमा शुल्क। ठीक है, तो यहां पर हैबिट कर दीजिए, सही हो जाएगा, सुपरफ्लुअस है।
Cities after cities was attacked, ये क्वेश्चन भी VYAPAM ने पूछा हुआ है, है ना, प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स में। सिटीज आफ्टर सिटी, इसका कॉन्सेप्ट है, जब दो समान noun किसी प्रपोजिशन से जुड़े हों, जब दो समान noun किसी प्रपोजिशन से जुड़े हों तो noun और verb दोनों ही सिंगुलर होते हैं इस केस में। देखिए इसका सही आंसर होगा <clears throat> सिटी आफ्टर सिटी वॉज, ये है। Page after page, page after page was, इस तरह से आपको यूज करना है। याद रखना है डे बाय डे होगा, डेज बाय डेज नहीं होगा। तो नियम क्या है, दो समान noun, समान का मतलब ऐसा नहीं city after country, city after country, ये गलत हो जाएगा। सेम noun होना चाहिए, यहां पर भी सिटी ही होगा या कंट्री होगा, दोनों जगह, दोनों जगह सेम noun होगा और वो किसी प्रपोजिशन से जुड़े होंगे। तो कंडीशन है, पहली कंडीशन के वो दोनों सिंगुलर होने चाहिए noun, और verb भी उनके बाद हमेशा सिंगुलर आएगी। तो इसका आंसर होगा city after city was attacked. Clear हो गया सभी को? देखिए, we have read two third of this novel. इसमें क्या होता है, जो न्यूमरेटर होता है अगर वो प्लूरल होता है तो डिनोमिनेटर होता है वो भी प्लूरल होता है। इसे हिंदी में बोलते हैं अंश बटे हर। तो इसमें क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए हम लिखते हैं वन थर्ड, सॉरी इसको लिखते हैं वन थर्ड, तो सही है। लेकिन अगर इसको लिखा जाए टू थर्ड्स, टू थर्ड्स, तो इसमें एस लगाना पड़ेगा क्योंकि टू जो है वो प्लूरल है। तो इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा, टू थर्ड्स होगा, वन थर्ड होगा, है ना। अगर मुझे लिखना है थ्री थ्री फोर्थ, तो थ्री फोर्थ्स होगा, थ्री फोर्थ है ना, तीन चौथाई। तो we have read two thirds, error किस पार्ट में है, बी वाले में, इसमें करेक्शन आएगा, है ना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन देखिए। He invited all his son in law to the party. देखिए मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया था, यदि दो शब्द प्रपोजिशन से जुड़े हों तो इसमें सब्जेक्ट पहले वाला होता है, ये पहले वाला सब्जेक्ट होगा और इसके बाद वाला ऑब्जेक्ट होगा, और प्लूरल हमेशा सब्जेक्ट का बनता है, ऑब्जेक्ट का नहीं। जैसे बोलते हैं ना मदर इन लॉ, तो मदर इन लॉ, तो इसका प्लूरल बनाना है तो कैसे बनाएंगे, मदर्स इन लॉ, क्योंकि इन जो है वो प्रपोजिशन है और प्रपोजिशन के पहले सब्जेक्ट होता है और बाद वाला ऑब्जेक्ट होता है, हमेशा याद रखना है ना। इस तरह के कंपाउंड नाउन्स आते हैं तो, तो इसका सही होगा हिज सन्स इन लॉ। तो हिज सन, एस कहाँ लगेगा, सन में लगेगा, तो एरर किस पार्ट में आएगी, बी वाले में। तो he invited all his sons in law to the party. Invite के बाद हमेशा प्रपोजिशन टू का यूज करते हैं तो सही है, ठीक है। तो एरर आएगा बी पार्ट में, ठीक। नेक्स्ट वन देखिए, <clears throat> Ram's house is different from Shyam. यहां पर मीनिंग निकल रहा है राम का घर श्याम के घर से डिफरेंट है। अब बात घर की हो रही है तो श्याम तो पूरा ही आ गया, तो हम क्या करेंगे, या तो लिख सकते हैं दैट ऑफ श्याम या लिख सकते हैं श्याम्स, श्याम्स लिख सकते हैं, श्याम्स अपस्ट्रोफ एस। तो श्याम्स का मतलब हो जाएगा श्याम का घर, तो Ram's house is different from Shyam's. तो इसमें जो एरर है वो सी पार्ट में आएगी, है ना, सी में एरर है। नेक्स्ट वन देखिए 15, you must help the poor and the blinds. <clears throat> ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, ये article में भी हमने डिस्कस किया था कि यदि हम adjective के पहले, जैसे the poor the rich, adjective के पहले हम मतलब दा के पहले adjective लगा देते हैं, adjective के पहले दा लगाते हैं, तो ये बन जाता है प्लूरल <clears throat> noun. मतलब इसमें एस लगाने की जरूरत नहीं है। द पुअर का मतलब हो गया गरीब लोग, द रिच का मतलब अमीर लोग, द ब्लाइंड का मतलब अंधे लोग। तो इसमें जो गलती है वो एस लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं है, एरर जो है वो सी पार्ट में है। क्लियर हो गया सभी को? द प्लस adjective कहलाता है प्लूरल noun. जैसे द वीक, द वीक, अब द वीक का मतलब हो गया कमजोर लोग, द स्ट्रॉन्ग मीन्स <clears throat> मजबूत लोग, द स्ट्रॉन्ग मीन्स मजबूत लोग, द स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग, एस लगाने की जरूरत नहीं है, द स्ट्रॉन्ग्स नहीं होगा, ठीक है। चलिए, तो अगर आपको अच्छा लगा हो इस वीडियो को तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। और भी क्वेश्चंस हैं, हम सेकंड पार्ट और लेकर आएंगे इसका, जो बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, जिससे आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, थैंक यू।